बिहार से झारखंड के लिए रेलवे एक साथ दो नई ट्रेनों का संचालन शुरू करने जा रही है। इस वीडियो अपडेट के माध्यम से हम बात करेंगे ट्रेन के डिटेल्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह लेटेस्ट वीडियो अपडेट। उससे पहले हमारे इस चैनल को नहीं किए सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। तो चलिए शुरू करते हैं। दरअसल भारतीय रेलवे की तरफ से एक जोड़ी नई ट्रेन का संचालन शुरू होने जा रहा है। यह ट्रेन बिहार के गया रेलवे स्टेशन से झारखंड के मधुपुर रेलवे स्टेशन के लिए चलेगी, जिसमें कि यह ट्रेन ट्रेन नंबर 03653 के साथ गया से मधुपुर के लिए श्रावणी मेला स्पेशल ट्रेन बनकर रवाना की जाएगी। गया रेलवे स्टेशन से यह ट्रेन शाम पाँच बजे प्रस्थान करेगी, जो कि शाम छः बजे यह ट्रेन तिलैया जंक्शन पहुंचेगी। यहां से खुलने के बाद यह ट्रेन नवादा रेलवे स्टेशन छः बजकर तीस मिनट पर आएगी और यहां से खुलने के बाद यह ट्रेन सात बजकर पंद्रह मिनट पर शेखपुरा पहुंचेगी। शेखपुरा के बाद यह ट्रेन क्यूल रेलवे स्टेशन आठ बजकर पचपन मिनट पर और यहां से रवाना होने के बाद यह ट्रेन मननपुर के रास्ते जमुई दस बजे पहुंचेगी। जमुई से खुलने के बाद यह ट्रेन सिमुलतला झाझा होते हुए जसीडीह रेलवे स्टेशन रात ग्यारह बजकर पाँच मिनट पर आएगी और यहां से रवाना होने के बाद यह ट्रेन मधुपुर ग्यारह बजकर तीस मिनट पर पहुंच जाएगी। श्रावणी मेला स्पेशल ट्रेन के रूप में यह ट्रेन दोनों ही दिशाओं में चलेगी और ऐसे में कई बड़े रेलवे स्टेशन पर इस ट्रेन का स्टॉपेज रहेगा, जिसकी जानकारी आपको दे दिए चलते हैं। यह ट्रेन गया और मधुपुर के बीच वाया जसीडीह, सिमुलतला, झाझा, जमुई, मननपुर, किऊल, शेखपुरा, नवादा, तिलैया के रास्ते चलाई जानी है। यह ट्रेन 21 जुलाई से शुरू हो रही है, जो कि 20 अगस्त तक डेली चलेगी। आने वाले नई ट्रेनों के लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं।